हेलो बॉयज़ एंड गर्ल्स, आप लोग कैसे हो? The strongest supreme system के पिछले एपिसोड में देखा था, यहाँ पे जो एम्प्रेस है उनको पता चल जाता है कि जो मेन कैरेक्टर है लूशान के साथ घूम रहा है और वो देखने के बाद उनको बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और लूशान पे अटैक कर देती है। और यहाँ पे जो लूशान है वो भी यहाँ पे एम्प्रेस के साथ फाइट करने लगती है। और यहाँ पे जो एम्प्रेस है वो लूशान से कहती है वो यहाँ पे मेरा हस्बैंड है और मैं इसके साथ जो भी करूँ तुम यहाँ पे क्या कर सकती हो और तुम यहाँ पे उसका क्या बिगाड़ लोगी। तो वो सुनने के बाद जो लूशान उनको बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है और यहाँ पे अपने ओरिजिनल फॉर्म में आ जाती है। और अब आगे तो जो लू शाओयान होती है वो अपने ओरिजिनल फॉर्म में आ जाती है और यहाँ पे उसके विंग निकल आते हैं और फिर यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्पीड में एम्प्रेस पे अटैक कर देती है। और यहाँ पे जो एम्प्रेस है वो भी डिफेंस करने की कोशिश करती है, पर उसके सामने उनका डिफेंस कुछ भी काम नहीं आता और यहाँ पे उनका डिफेंस टूट जाता है। और यहाँ पे जो लू शाओयान होती है वो कहती है कि तुम यहाँ पे नाइन लेवल सीक्रेट रिलम पे हो और मैं यहाँ पे टेन ऑर्डर सीक्रेट रिलम पे हूँ और तुम यहाँ पे मेरे सामने कभी भी फाइट नहीं कर सकती। तो वो सुनने के बाद जो एम्प्रेस है वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और वापस से यहाँ पे अटैक कर देती है। और इस बार उनका यहाँ पे अटैक बहुत ज़्यादा पावरफुल था। और यहाँ पे जो लू शाओयान होती है वो कहती है बस क्या तुम्हारे पास इतना ही है, और कहते कि तुम यहाँ पे फटाफट से हार क्यों नहीं मान लेती और यहाँ पे वो तुम्हारे लायक बिल्कुल भी नहीं है। और फिर वापस से जो लूशियन है वो एम्प्रेस पे अटैक कर देती है और यहाँ पे जो एम्प्रेस है उनको यहाँ पे बहुत ज़्यादा चोटें लगती है। और फिर यहाँ पे जो एम्प्रेस होती है अपने मन में सोचती है वो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है और अगर मैंने यहाँ पे वापस से उसका डायरेक्ट अटैक ले लिया तो मुझे यहाँ पे बहुत ज़्यादा चोट लग जाएगी और मैं उसके सामने यहाँ पे फाइट नहीं कर सकती, पर मुझे यहाँ पे कुछ भी करके उसके सामने जीतना पड़ेगा और मैं उसको इतनी आसानी से उसके हाथों में बिल्कुल भी नहीं जाने दे सकती। और फिर यहाँ पे वापस से अटैक करते हुए कहती है कि तुम यहाँ पे खुद ही क्यों नहीं देख लेती कि मैं यहाँ पे उसके लिए वर्ती हूँ या नहीं। तो वो सुनने के बाद जो लूशान होती है वो कहती तुम तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा अनोइंग हो, तुम फटाफट से हार क्यों नहीं मान लेती, जिससे यहाँ पे जो मेरा टाइम है वो बिल्कुल वेस्ट नहीं होगा। और फिर यहाँ पे दोनों फाइट करने लगते, पर यहाँ पे जो लूशान है वो एम्प्रेस से बहुत ज़्यादा पावरफुल होती है और इसलिए यहाँ पे एम्प्रेस को वापस से पीछे हटना पड़ता है। और दूसरी साइड जो लूशान होती है अपने मन में सोचती है कि वो अभी भी नाइन ऑर्डर सीक्रेट रिलम में है, पर पर जो यहाँ पे उसका रिलम है बहुत ज़्यादा फास्ट बढ़ रहा है और यहाँ पे जो उसका और है वो भी फास्ट अपने बॉडी में अब्सॉर्ब हो रहा है और यहाँ पे जो उसकी एनर्जी वो भी यहाँ पे खत्म नहीं हो रही है। मैं यहाँ पे टेन सीक्रेट रिलम ऑर्डर पे हूँ, पर मैं अभी भी मुश्किल से उसके साथ फाइट कर सकती है और वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा पावरफुल है और मुझे यहाँ पे कुछ भी करके उसको यहाँ पे हराना है। और मुझे यहाँ पे नहीं लगता कि ऐसी लड़की यहाँ पे इतनी आसानी से मर सकती है। और फिर वापस एम्प्रेस पे अटैक कर देती है और यहाँ पे जो एम्प्रेस है वो बहुत ज़्यादा दूर जाके गिरती है। और वो देखने के बाद जो लिंग होती है वो कहते हैं कि मैजेस्टी आप यहाँ पे ठीक हो। और फिर यहाँ पे मैन करके पास जाते हुए कहते कि प्रिंस फटाफट यहाँ पे मैजेस्टी को बचाइए। तो वो सुनने के बाद जो मैन कैरेक्टर होता है वो कहता है तुम शांत हो जाओ, मैजेस्टी को यहाँ पे कुछ भी नहीं होगा और मेरी बातों पे यहाँ पे ट्रस्ट करो।
और मैं यहाँ पे उसको बहुत ज़्यादा अच्छे से जानता हूँ। और यहाँ पे ऐसी कोई लड़की नहीं है कि इतनी आसानी से अपनी हार को स्वीकार कर लेगी, उल्टा यहाँ पे वापस से बहुत ज़्यादा फाइट बैक करेगी और भले उसके सामने यहाँ पे कितनी ज़्यादा परेशानी आ जाएगी पर वो कभी भी हार नहीं मानेगी, वो यहाँ पे कुछ भी करके यहाँ पे जीतने की कोशिश करेगी। और अब तुम लोगों देखो कि वो यहाँ पे क्या करती है। तो वो सुनने के बाद जो लिंग होती है वो कहती है कि प्रिंस क्या आप यहाँ पे सच बोल रहे? तो वो सुनने के बाद जो मेन कैरेक्टर होता है वो कहता है भले तुमको बाहर से देखने पे ऐसा लग रहा है कि वो यहाँ पे हार रही है, पर मैं यहाँ पे उसको अंदर से जानता हूँ, वो यहाँ पे कभी भी इतनी आसानी से हार नहीं मान सकती। और कहता है कि चलो अब यहाँ पे तुम देखो। और यहाँ पे जो एम्प्रेस उनको यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा चोटें आई होती है और जो मैन कैरेक्टर अपने मन में सोचता है कि योर मैजेस्टी आप इतनी आसानी से हार नहीं मान सकते, मैं आपको यहाँ पे भरोसा करता हूँ। और फिर यहाँ पे जो एम्प्रेस है वापस से खड़ी हो जाती है और वो देखने के बाद जो ल्यूशन होती है वो कहती है तुम यहाँ पे उसको जाने क्यों नहीं देती और आसानी से हार क्यों नहीं मान लेती है, वरना यहाँ पे तुम मारी जा सकती हो। तो वो सुनने के बाद जो ल्यूशन होती है वो कहती है मैं यहाँ पे जानती हूँ कि तुम यहाँ पे कैसा फील करती हो। और फिर यहाँ पे जो एम्प्रेस वो मैन कैट की तरफ देखते हुए कहती है कि तुम यहाँ पे इसका सामने देखो, यहाँ पे एकदम फुल्ली जेलस पर्सन है और यहाँ पे भले कितने ज़्यादा पेन में हो या कितना ज़्यादा सैड हो और यहाँ पे उसको कितनी ज़्यादा परेशानी हो, पर यहाँ पे हमेशा से खुश रहता है और यहाँ पे भले पागल की तरह दिखता है, पर यहाँ पे उसकी फुल्ली स्माइल देखो और यहाँ पे कोई भी पर्सन को आसानी से हैप्पी कर सकती है और इसलिए मैं इसका यहाँ पे बिल्कुल भी हार नहीं मानने वाली। और वो सुनने के बाद जो लिउ शाओवेन होती है वो कहती है कि जब मैं यहाँ पे उसको मिली थी मैं उसको यहाँ पे फॉलो करके माउंटेन पे आ गई थी और वो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा केयरफ्री है, पर वो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा खुश भी रहता है। और फिर यहाँ पे जो ल्यूशान होती है वो कहती है कि हाँ तुमने यहाँ पे बिल्कुल सही बात की और इसी वजह से मैं उसको यहाँ पे बहुत ज़्यादा पसंद करती हूँ और उसकी जो स्माइल है काफ़ी ज़्यादा होपलेस है, इसलिए मैं उसके यहाँ पे मदद करना चाहती हूँ। और फिर जो एम्प्रेस होती है वो कहती है तो मैंने यहाँ पे उस रात पे उसके साथ पर यहाँ पे अचानक से रुक जाती है और यहाँ पे बहुत ज़्यादा मुस्कान आने लगती है और कहती है कि नहीं। और फिर यहाँ पे कहती है कि मैं वैसे तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा रात में काम करके लिए आती हूँ और मैं यहाँ पे बहुत कम ही रेस्ट कर पाती हूँ और मैं पूरा दिन बिजी रहती हूँ और मैं यहाँ पे कल भी बिजी रहने वाली हूँ, पर वो यहाँ पे मेरा बहुत अच्छे से ख्याल रखते हैं और भले यहाँ पे कितनी भी रात हो वो यहाँ पे मेरे लिए खाना बना के आता है। और यहाँ पे मैंने एक दिन काम करने के बाद उसके साथ खाना खाया था और मुझे यहाँ पे बहुत ज़्यादा पसंद आया था और यहाँ पे जो उसकी ब्राइट स्माइल है वो जो बहुत ज़्यादा पसंद आती है और मुझे यहाँ पे बहुत ज़्यादा रिलैक्स कर देती है। और जो एम्प्रेस है उसके बारे में सोचने लगती है और यहाँ पे जो एम्प्रेस का ऑरा है वो काफ़ी ज़्यादा रिलीज होने लगता है और वो देखने के बाद सारे लोग शॉक्ड हो जाते हैं। और यहाँ पे जो लिंग होती है वो कहती है कि हर मैजेस्टी, और यहाँ पे जो लूशान है वो देखने के बाद काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड होती है, पर जो मैन कैरेक्टर काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंट दिख रहा होता है। और वो देखने के बाद जो ल्यूशान होती है अपने मन में सोचती है क्या वो यहाँ पे टेन ऑर्डर सीक्रेट रिलम में ब्रेक थ्रू कर रही है और यहाँ पे इतनी फास्ट यहाँ पे ब्रेक थ्रू कैसे कर सकती है। पर यहाँ पे जो एम्प्रेस होती है वो यहाँ पे टेन ऑर्डर सीक्रेट रिलम में पास कर चुकी होती है और यहाँ पे उनका एक न्यू लुक दिखाया जाता है और यहाँ पे उनका अपीयरेंस है पूरा चेंज हो चुका होता है और यहाँ पे जो उनके बाल है वो काले से येलो हो चुके होते हैं और यहाँ पे उनके पास एक नया आर्मर भी आ चुका होता है। और फिर यहाँ पे जो ल्यूशन होती है उसको देखने के बाद अपनी फुल पावर का यूज़ करने लगती है और यहाँ पे जो एम्प्रेस होती है अपनी फुल पावर का यूज़ करने लगती है। और यहाँ पे जो एम्प्रेस होती है वो कहती है वो यहाँ पे मेरा हस्बैंड है और तुम यहाँ पे उसको कैसा ले सकती है, तुमको यहाँ पे उसके बारे में सोचना भी नहीं चाहिए और यहाँ पे उस पर अटैक करने के लिए रेडी हो जाती है। और दूसरी साइड जो लिंग होती है वो चिल्ला रही होती है और कहती है कि मैजेस्टी आप तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छे दिख रहे हो। और यहाँ पे जो लियू यांग होती है वो कहती है कि प्रिंस तो यहाँ पे पहले से ही पता था कि यहाँ पे क्या होने वाला है। तो वो सुनने के बाद जो मैन कैरेक्टर होता है वो कहता है कि हाँ। और यहाँ पे जो लियू शावन होती है वो जीरो को ब्रेक थ्रू करने में मदद कर रही थी और वो मैंने यहाँ पे काफ़ी लंबे पहले समय तक सोच लिया था, पर मैं यहाँ पे उसके बैटल आर्मर के बारे में बिल्कुल भी क्लियर नहीं था और अपने मन में सोचता है यहाँ पे हर मैजेस्टी और जो गोल्डन लाइट है उसका यहाँ पे क्या कनेक्शन है और क्या वो यहाँ पे यांग डायनेस्टी के हिसाब से है। और फिर यहाँ पे जो लिंग होती है वो कहती कि प्रिंस यहाँ पे जो लड़की वो यहाँ पे मैजेस्टी को ब्रेक थ्रू कराने में मदद कर रही थी। तो वो सुनने के बाद जो मैन कैरेक्टर होता है कि हाँ, और कहता है कि तुम यहाँ पे ध्यान से देखो और यहाँ पे दोनों अपनी फुल पावर का यूज करके फाइट करने लगते और फिर जो मैन कैरेक्टर अचानक से चौकन्ना हो जाता है और यहाँ पे लिंग और लियांग से कहता है कि तुम यहाँ पे अपने आप को संभालना और यहाँ पे जो अटैक है काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है, इसलिए हमको यहाँ से निकलना पड़ेगा। और यारो जो हमारा वीडियो है यहीं पे ख़त्म होता है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक गुड बाय और सायोनारा।